हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Sarkari Cafe के एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं SSC MTS and HAVALDAR 2023 notification के बारे में। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि एग्जाम कैलेंडर आउट हो चुका है, तो उसमें SSC MTS and HAVALDAR का जो 2022 का ही रिक्रूटमेंट जो कि 2023 में होने वाला है, क्योंकि एक साल लेट चल रहा है इसका vacancy, तो 2022 वाला ही एग्जाम 2023 में होगा, तो उसका जो है डेट वगैरह आ चुका है। तो आज के इस वीडियो में एप्लीकेशन डेट तो डिस्कस करेंगे ही, साथ ही साथ एज लिमिट के बारे में डिस्कस कर लेंगे कि इस बार जो एग्जाम होगा तो उसके बारे में कौन कौन से कैंडिडेट्स एलिजिबल होंगे। उसके बाद सैलरी भी आपको बताएंगे, मतलब सारा चीज़ ए टू जेड इन्फॉर्मेशन जो है आज के इस वीडियो में आपको देने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं friend. And first of all यहाँ पर बात करते हैं कि ये एग्ज़ाम कौन कंडक्ट कराएगा। तो ये एग्ज़ाम आपका एसएससी खुद कंडक्ट कराएगी, जो कि है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, इसका फुल फॉर्म होता है। उसके बाद पोस्ट की बात करें तो पोस्ट इस बार जो है दो पोस्ट है, एमटीएस और हवलदार दोनों का पोस्ट है। एंड टोटल वैकेंसीज की बात करें फ्रेंड्स तो दस हज़ार के अप्रॉक्स रहने वाला है, लेकिन अभी ये कोई फिक्स नहीं है कि दस हज़ार ही रहेगा, लेकिन ऐसे सात हज़ार आठ हज़ार से ऊपर ही रहेगा, क्योंकि हर बार जो है आठ हज़ार तक आता है vacancy अगर एमटीएस और हवलदार का आता है तो, ठीक है। लेकिन दस हज़ार चांस है कि दस हज़ार इस बार आपका रहेगा। सैलरी भी आपको मैं नीचे आपको बता दूंगा, तो उसके लिए वेट कीजिए। जॉब कहाँ पर लगेगा तो ऑल ओवर इंडिया कहीं पर भी लग सकता है। और चलिए हम लोग इंपॉर्टेंट डेट्स को आप लोग देखते हैं। तो इंपॉर्टेंट डेट्स में देखिए क्या क्या है यहाँ पर। सबसे पहले है notification रिलीज डेट, तो वो आपका सत्रह जनवरी दो हज़ार तेईस को आपका जारी हो जाएगा। वही बात करें कि एप्लीकेशन कब से स्टार्ट होगा तो सत्रह जनवरी से आपका स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर लास्ट डेट कब तक रहेगा तो सत्रह फरवरी, यानी कि टोटल एक महीने तक चलेगा ये एप्लीकेशन। तो एक महीने का टाइम आपको मिलेगा एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। और यहाँ पर बताया गया last date of final submission, तो ये भी आपका सत्रह फरवरी तक ही रहेगा, ठीक है। और इसमें अगर आपको कोई करेक्शन वगैरह करना है तो दो दिन का एक्स्ट्रा टाइम मिलेगा, तो उन्नीस तारीख तक आप करवा सकते हो, ठीक है। उसके बाद बात करें कि एग्ज़ाम कब तक होगा तो एग्ज़ाम आपका अप्रैल के मंथ में होगा, तो टाइम काफ़ी कम बचा हुआ है। अगर आप अभी से भी स्टार्ट करते हो तो तीन महीने चार महीने का ही टाइम बचा हुआ है, तो आप अभी से ही प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए। और अगर आपको प्रिपरेशन करना है तो आप ज़रूर TESTBOOK PASS को परचेज़ कर लीजिएगा, क्योंकि वो एक बहुत ही बढ़िया चीज़ है। अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को मतलब प्रैक्टिस करते हैं तो आपको पता होगा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का क्या वेटेज रहता है एग्जामिनेशन में, ठीक है। फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट, यहाँ तक कि English के क्वेश्चन में जो नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन होते हैं वो सारे का सारा प्रीवियस ईयर बेस्ड होते हैं। तो इसीलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप वहाँ से लगा लीजिएगा। तो उसके लिए आपको एक पास परचेज करने की जरूरत होगी, जो कि थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ या फिर जो भी अभी चल रहा होगा उतना में आपको मिल जाएगा। लेकिन अगर आप हमारे कूपन कोड को यूज़ करते हो तो एक्स्ट्रा ट्वेंटी फाइव परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो आप उसको परचेस करके उससे प्रिपरेशन को एक नेक्स्ट लेवल तक पहुँचाइए प्रैक्टिस करके, ठीक है। तो अप्रैल मंथ में आपको एग्जाम होगा, तो ये बातों को अपना ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं कौन कौन से कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, तो मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो application fee general OBC EWS को सौ रुपये लगेगा। S C S T ex serviceman girls और फिजिकली हैंडीकैप को कोई भी पेमेंट यहाँ पर देने की जरूरत नहीं है। पेमेंट आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं, ऑफलाइन आप चालान के थ्रू भी कर सकते हो, तो वो आप पे डिपेंड करता है। अब चलिए नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर कि इसका एज लिमिट क्या होगा। तो एज लिमिट फ्रेंड्स आपका काउंट किया जाएगा कब से, तो यहाँ पर देख लीजिए एक जनवरी 2023 से आपका काउंट किया जाएगा, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना है। अब देखिए यहाँ पर एज लिमिट क्या बताया गया है, तो मिनिमम आपका जो एज है वो अट्ठारह साल होना चाहिए एंड जो मैक्सिमम आपका एज है पच्चीस साल एंड सत्ताईस, यहाँ पर दो एज ग्रुप है, ठीक है। तो इसको आप देख लीजिएगा पच्चीस साल वाले और सत्ताईस साल वाले, तो इस हिसाब से आपका जो मिनिमम अठारह साल हुआ और मैक्सिमम ट्वेंटी सेवन ईयर वाले कैंडिडेट जो अप्लाई कर सकते हैं। तो इसको आपको बात को ध्यान रखना है। और एज कब से काउंट किया जाएगा, तो एक जनवरी दो हज़ार तेईस से काउंट किया जाएगा, तो इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और एज रिलैक्सेशन देख लीजिए। इसमें एज रिलैक्सेशन में मिलता है जो कि ओबीसी को तीन साल का, एस सी को पाँच साल का, एक्स सर्विसमैन को तीन साल का। बाकी यहाँ पर जो भी है आप डिटेल्स सब खुद देख सकते हैं। ये मैंने ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर ही मतलब अपना लाया हुआ हूँ, तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, तो आप ये सब जानकारी जो है देख सकते हैं कि एज रिलैक्सेशन किसको कितना मिलेगा, ठीक है। बाकी चलिए आप लोग आगे बढ़ते हैं और एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन सिंपली इसमें टेंथ पास आपको चाहिए किसी भी बोर्ड से, तो आप टेंथ पास होंगे तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। vacancy डिटेल मैंने बता दिया कि दस हज़ार के आसपास आपका vacancy रहेगा, ठीक है। आगे बात करें सिलेक्शन प्रोसेस किस तरीके से रहेगा, तो सिलेक्शन प्रोसेस में देखिए दोस्तों टीयर वन होगा आपका, जिसमें आपका ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। टीयर टू आपका डिस्क्रिप्टिव होगा और उसके बाद मेडिकल होगा फॉर हवलदार पोस्ट ओनली, यानी कि हवलदार पोस्ट के लिए जो अप्लाई करेंगे उनके लिए सिर्फ मेडिकल होगा। और अगर जो मतलब एम टी एस के लिए अप्लाई करते हैं तो उनका डायरेक्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा, सिलेक्शन प्रोसेस ये है। अभी देखिए सिलेक्शन प्रोसेस जो है आपका चेंज भी हो सकता है, ठीक है। हो सकता है कि डिस्क्रिप्टिव इस बार हटा दे, क्योंकि एसएससी सभी एग्जाम से डिस्क्रिप्टिव जो है वो हटा रही है, तो इसमें भी आपका हटा सकता है, तो अब बात आपको ध्यान रखना है। बाकी जो भी अपडेट आएगा तो आपको बता देंगे। देखिए EXAM PATTERN की बात करें फ्रेंड्स, तो EXAM PATTERN आपका पहला जो टीयर वन होगा जो कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, तो इस तरीके से आपका होगा, ठीक है। जीके, English, जनरल अवेयरनेस और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड, यानी कि रीजनिंग, मैथ, जीके और English के क्वेश्चन आएंगे, पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन आएंगे, हर एक क्वेश्चन एक एक मार्क्स का होगा, ठीक है। तो उस हिसाब से सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स के रहेंगे। अब देखिए इसमें भी आपका चेंज हो सकता है, जिस तरीके से अभी जीडी का पैटर्न चेंज हुआ है तो इसमें भी चेंज हो सकता है। तो ये हंड्रेड परसेंट अभी कंफर्म नहीं है कि यही आपका पैटर्न रहेगा, इसमें चेंज होने का नाइन्टी परसेंट चांस है, ठीक है। तो जैसे ही वो चेंज होता है तो आपको अपडेट कर देंगे, ठीक है। बाकी अभी के लिए इतना ही जान लीजिए कि EXAM PATTERN यही रहेगा, लेकिन सिलेबस में कोई चेंजेस नहीं होगा, ये बात आपको ध्यान रखना है। तो सिलेबस आप पढ़ना शुरू कर दीजिए, ठीक है। पैटर्न भले ही चेंज हो लेकिन सिलेबस आपका चेंज नहीं होगा, ठीक है। अब इसमें दोस्तों बात करें कि किस लेवल का क्वेश्चन आएगा, तो टेंथ लेवल का क्वेश्चन आएगा, जीरो पॉइंट टू फाइव के निगेटिव मार्किंग होगी इसमें आपकी, और जो क्वेश्चन होगा आपका बाइलिंगुअल होगा, English और हिंदी दोनों ही मीडियम में। उसके बाद फ्रेंड्स अगर हम लोग बात करें टीयर टू जो कि डिस्क्रिप्टिव होता है, तो इसमें देखिए दोस्तों आपका जो है शॉर्ट एसे या फिर लेटर राइटिंग आपका होगा, पचास मार्क्स का, पच्चीस पच्चीस मार्क्स का दोनों होता है, तो बात को ध्यान रखना है, पचास मार्क्स का टोटल होगा और इसमें जो है फोर्टी फाइव मिनट का आपको टाइमिंग दिया जाएगा, ठीक है। और जो कुछ फिजिकली डिसेबल्ड है, यानी कि आँख से उनको दिखाई कम देता है या फिर हाथ वगैरह में दिक्कत है, तो उनको एक्स्ट्रा टाइमिंग दिया जाएगा, ठीक है।
वैसे सभी जो नॉर्मल कैंडिडेट्स हैं उनको पैंतालीस मिनट का टाइमिंग मिलेगा, पचास मार्क्स का आपका पेपर होगा डिस्क्रिप्टिव, ठीक है। और फ्रेंड्स बात रही सिलेबस की, तो सिलेबस जो है आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने क्लिक here पे जैसे बटन पे आप क्लिक कीजिएगा तो SSC MTS 2023 का सिलेबस जो आपके सामने खुल जाएगा। तो आप यहाँ पर आकर के अपना जो सिलेबस चेकआउट कर सकते हैं। ये मैंने ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर पब्लिश किया हुआ है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, तो या फिर आप Sarkari Cafe ऑफिशियल आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं, वहाँ पे आके इस पर आप आ सकते हो, ठीक है। सैलरी की बात करें फ्रेंड्स तो सैलरी देख लीजिए, यहाँ पर जो है अट्ठारह हज़ार से लेकर के बाईस हज़ार के बीच में आपका सैलरी रहेगा। ये जो है स्टार्टिंग सैलरी है और इन हैंड सैलरी है, ठीक है। ये आपका जो सैलरी है वो बाद में आपका बढ़ता है, ठीक है। लेकिन अभी के लिए फ़िलहाल बेसिक जो आपका सैलरी है अट्ठारह हज़ार से लेकर के बाईस हज़ार रुपये के बीच में आपका रहेगा, ठीक है। बाकी फ्रेंड्स यही सारा इन्फॉर्मेशन है। जैसे ही आपका एग्ज़ाम का जो notification आ जाता है तो यहाँ पर हम आपको अपडेट कर देंगे और एप्लीकेशन का लिंक जो है यहीं पर आपको मैं दे दूँगा, तो यहाँ से आकर के आप अपना एप्लीकेशन भी फिल कर सकते हैं। और कैसे फिल करना है उसका भी वीडियो मैं यहाँ पर डाल दूँगा, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। बाकी जो notification कब तक आएगा तो आपको पता होना चाहिए, सत्रह जनवरी को आएगा, तो उसके लिए वेट कीजिए, लेकिन वेट मत कीजिए, प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए, ठीक है। क्योंकि टाइम बहुत कम है, अप्रैल तक एग्ज़ाम होगा, तो आपके पास टाइम काफ़ी कम है, तो आप प्रिपरेशन जो है लगातार शुरू रखिए और TESTBOOK PASS को परचेस जरूर कर लीजिएगा और कूपन कोड को अप्लाई करके 25% तक का एक्स्ट्रा डिस्काउंट आप ले लीजिएगा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो को यहीं पर रखते हैं। बाकी कोई भी दिक्कत कोई भी परेशानी हो तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, या फिर टेलीग्राम पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।